राज करमचारी सहुग परिशत के दिलाध्य दुर्ग विजय के नेतरित में प्रस्पतिवार को महिलाची की साले में बैठक किया गया जिसका संचालन मंत्री डीके सिंग ने किया इस दौरान बैठक में 14 अक्टूबर को होने वाले एक दिवसी धरने को सफल बनाने के लिए रणनीत बनाई गई बैठक में बीबी सिंग, आरूर सिंग, शरीफु जमा, रविन नरायर दुबे, उधै परताब, रिशिकेश पांडे, सहित आने लोग मौझूद रहे इस समद में गुरपूर ने उससे बात करते हुए राज इक्रामचारी संजुग परिशद के जिराध्य दुर्ग विजय ने कहा आज इप्सेश के आवान पर राज करमचारी संजुग परिशद के नेतित में जनपत गोरपूर में पूरे कारकाणी का बैठव हुआ है, जो चोदे तारिक को एक दिवसी धरने का आयोजन किया गया है, जिसमें भारत के 25 राज्यों में लगभग-लभग करमचारी उस दिन आंदोलन पर रहेंगे, और सरकार के इस ब्यवस्था के खिलाप, जो आज हम लोगे स्क्रीनिंग की ब्यवस्था 30 साल और 55 साल कर रही इसके खिलाप, नीजी करण के खिलाप, पुरानी पेंसन ब्यवस्था अगर वो बहाल नहीं करते हैं, इसके खिलाप, ऐसे तमाम सम्झ जोते ही सरकार के साथ हुए हैं लेकिन सरकार के दोरा अभी तक कोई करमचारियों से हमारे करमचारी प्रतिन्दियों से कोई वारता नहीं किया गया है नहीं कोई या स्वासन मिला है इसके खिलाफ हम लोग सांकेतिक एक धरना ध्याना करसंड धरना चवद्य तारिक को करने ज करमचारी उसके साथ कदम से कदम मिला करके प्रांति नित्यत्य के साथ चलेंगे.